Welcome to all of you in Anupamji technical. और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जो एडवांस सीरीज माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की चल रही है उसमें आज क्लास टेन है। क्लास टेन में हम view tab को इन डिटेल डिस्कस करेंगे। उसके ऑल ग्रुप ऑफ कमांड में कमांड बाय कमांड एक एक ऑप्शन को इन डिटेल डिस्कस करेंगे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। तो एडवांस लेवल में यदि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का यदि view tab आप देखना चाहते हैं तो प्लीज़ बने रहे Anupamji technical में। और यदि आपने Anupamji technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe to Anupamji technical. यह है Anupamji technical का कंप्यूटर स्क्रीन और हमें view tab को डिस्कस करने के लिए, हमें ms word डॉक्यूमेंट में view tab को डिस्कस करने के लिए एक ms word डॉक्यूमेंट को ओपन करना होगा, जिसमें मैं राइट क्लिक करके न्यू में जाता हूं और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट ओपन कर लेता हूं। ये डॉक्यूमेंट खुल गया। अब ये डॉक्यूमेंट में हमें यदि जूम इन कर ले, देखें यदि जूम करें तो file menu, home, insert, draw, design, layout, references, mailings, review. Review तक ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड हैं। यदि आपने Anupamji technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और ये बेहतरीन वीडियो आप ऑलरेडी वॉच कर सकते हैं। Anupamji technical को सब्सक्राइब करने के लिए गूगल में लिखें यूट्यूब। जैसे ही आप यूट्यूब लिखेंगे और यूट्यूब पेज में इंटर होंगे तो जैसे यहाँ पे आपको यूट्यूब पेज में जाना है और ऊपर सर्च करना है Anupamji टेक। ऊपर यहाँ पे सर्च करना है आपको Anupamji technical लिख के इंटर करना है। जैसे ही आप इंटर करेंगे तो फर्स्ट जो फर्स्ट आपको फर्स्ट लोगो मिलेगा ये Anupamji technical का, ये बेहतरीन लोगो है। आप यहाँ पे देखेंगे कि review, mail, mailings, references, layout, design और बेहतरीन टेक, टेक इंफॉर्मेशन और ms word डॉक्यूमेंट, कंप्यूटर के कंप्यूटर एजुकेशन से रिलेटेड बेहतरीन वीडियो ऑलरेडी हैं। तो प्लीज़ प्लीज़ आप Anupamji technical में जाएं, जाएं और ये जो सब्सक्राइब का बटन है इसको एंटर कर दे और बेल आइकन में ऑल कर दे ताकि आपको ऑल नोटिफिकेशंस मिलती रहे। बहरहाल अब बात करते हैं माइक्रो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में view tab की। देखें देखिए design, references, references, mailings, review के बाद अब view tab है और view tab को इन डिटेल डिस्कस करेंगे। View tab में को डिटेल में डिस्कस करने के लिए कुछ कंटेंट ms word में डाउनलोड कुछ लेके आते हैं ताकि चीज़ों को आ, सीखना आसान हो। यदि अब यदि हम view tab में जाते हैं तो देखें डिफरेंट ग्रुप ऑफ कमांड जैसे views, immersive, page movement, show zoom, show zoom और विंडो से रिलेटेड कुछ ग्रुप ऑफ कमांड्स है। फर्स्ट ग्रुप ऑफ कमांड है व्यूज। व्यूज में फर्स्ट है read mode. What do you mean by that? यदि हम इसमें क्लिक करते हैं तो क्या पाते हैं इसको, तो आपको एज अ बुक ये पूरा डॉक्यूमेंट मिलता है। और देखें आपको ना तो कोई home tab मिलेगा ना कोई कुछ मिलेगा, केवल इजली आपको मैक्सिमम स्क्रीन यूटिलाइज करने के लिए मिलेगी, जहां पे आप आसानी से आए, आपके आंखों को कंफर्टेबल फील होगा और अधिकांश चीज़ें आप कोई डिस्ट्रक्शन नहीं, अधिक आसानी से याद कर आसानी से कुछ भी चीज़ रीड कर सकते हैं। तो ये है view tab का काम, जो आपको एक बेहतर एक बेहतरीन स्पेस देता है और एक कंफर्ट देता है आपको पढ़ने के लिए। आफ्टर view tab यदि यदि हम view tab के बाद यदि देखें तो view tab के बाद print layout tab print layout tab में देखेंगे तो अधिक नॉर्मली जो पेज होता है वो पेज ले पे, print lay out यहाँ पे जो सेकंड कमांड है जो ये print lay out कमांड है नॉर्मली जब भी हम ms word को ओपन करते हैं जो पेज हमें दिखाई देता है वो print lay out कमांड के हिसाब से दिखाई देता है। इसका मतलब क्या हुआ देखें हमें क्या है कि डॉक्यूमेंट को अधिकांश बारी print करने की जरूरत होती है तो जो स्टैंडर्ड ए फोर साइज का पेपर होता है उसके अकॉर्डिंग print lay out मोड पे ms word का डॉक्यूमेंट पेज बना होता है उसको हम डेफिनेटली चेंज कर सकते हैं। ये कई बारी ऑलरेडी डिस्कस किया जा चुका है। जो ने, नेक्स्ट कमांड है यदि उसकी बात करें देखें जी जो नेक्स्ट कमांड है वो है web layout. What do mean by that? Web web layout में यदि ये इस इस पेज को हम इस पेज को यदि हम ऑनलाइन पेज में अपलोड करें, web page में अपलोड करें या कि किसी वेबसाइट में ऐसा लिखें तो ये कुछ इस प्रकार web page में कुछ इस प्रकार दिखेगा। ये बताता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड कि यदि आपका ये ऑनलाइन पेज में कुछ ये कंटेंट डाल के रखेंगे तो कुछ इस प्रकार का दिख, दिखेगा। तो ये तीन डिफरेंट डिफरेंट शो वाले मोड थे, रीड मोड, print मोड और वेब लेआउट। आउटलाइन आउटलाइन में जैसे ही क्लिक करते हैं तो बुलेट्स में सारे पैराग्राफ कुछ ऑन ऑनलाइन web page के फॉर्मेट में मिलेंगे। तो यहाँ पे एक एक बुलेट्स का फॉर्मेट मिलता है। इसको यदि हम यहाँ से क्लोज कर दें और दोबारा view tab में जाए तो यहाँ पे आउटलाइन और दूसरा दूसरा है ड्राफ्ट। ड्राफ्ट में देखेंगे तो ड्राफ्ट में चीजें क्या है कि लेफ्ट हैंड तरफ एडजस्ट हो जाती है और ये वे, वे, वेब लेआउट में ही ड्राफ्ट फॉर्मेट में कुछ इस प्रकार आपको दिखेगा। तो ये है first command. Immersive reader already हमने डिस्कस किया था रिव्यू टैब में। अब इसको व्यू में भी इमर्सिव रीडर क्या है आप जानते हैं। इसमें क्लिक करने से जो कंटेंट लिखा होता है उसको कंप्यूटर खुद पढ़ के बताता है। अनफॉर्चुनेटली यदि कोई आसानी से देख नहीं सकता, थोड़ी सी देखने में प्रॉब्लम है, तो इस कमांड का बेहतरीन यूटिलाइज करके चीजों को आसानी से सुन सकता है। जैसे हम इसको क्लिक करते
Provides a powerful way to help you prove your point. When you click online video, you can paste in the embed code for the video you want to add. You can also type a keyword to search online for the video that best fits your document.
ही हम इसको एड करते हैं तो इस फॉर्मेट में आ जाता है।
To make your document look professionally produced, Word provides header, footer, cover page, and text box designs that complement each other.
और देखें कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ये जो कंप्यूटर है ऑटोमेटिकली पढ़ना आसान स्टार्ट कर देता है।
For example, you can add a matching cover page, header, and sidebar. Click insert and then choose the elements you want from the different galleries. Themes and styles also help keep your document coordinated. When you click design and choose a new theme, the pictures, charts, and smart art graphics change to match your new theme.
इसका जो फ्रीक्वेंसी है इसको कम या ज़्यादा करके आसानी से समझा जा सकता है।
When you apply styles, your headings change to match the new theme. Save time in Word With new buttons that show up where you need them.
बहरहाल चीजें यदि रीडिंग में क्या होता है आपको पहले भी एक बार रिव्यू टैब में इस, इस इससे परिचित कराया गया।
To change the way.
आफ्टर दैट यदि मैं इसको print लेआउट मोड में कर दूं और रूलर, रूलर का मतलब क्या होता है, कई बार आप देखते हैं कि ये स्केल है, हमें पेज कहाँ से लिखना है इसके बारे में भी ऑलरेडी ms word में ms word में बातें की गई है। ms word के डिटेल्स सेक्शन में different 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 occasion में जहाँ पे ज़रूरत पड़ी थी। ये रूलर है, यदि आपका रूलर आपके पेज में शो नहीं हो रहा तो आप view tab में जाएं और view tab में जाएं, यदि आप इसको क्लिक करेंगे तो देखें डिसेबल हो गया, और यदि आप इसमें क्लिक कर देंगे तो ये आपके दोनों तरफ ये रूलर आपके दोनों साइड पेज के दिखेंगे। देखें ये इधर भी और ये इधर भी, top and left left side में ये रूलर दिखेंगे। तो ये है रूलर कमांड, इसको हटा देते हैं। यदि ग्रिड लाइंस, ग्रिड लाइंस का मतलब क्या है, देखिए यदि आपको पेज में क्या है कि ज़रूरत है ग्रिड लाइंस की, तो आप डेफिनेटली पेज में ग्रिड लाइंस ऐसे insert कर सकते हैं। ये ग्रिड लाइंस का काम क्या होता है, कई बारी क्या होता है कि पेज में हमें ग्रिड लाइंस की ज़रूरत होती है। यदि मैं रूलर को insert करके और थोड़ी से इनको एडजस्ट कर दूं ताकि अब देखिए जैसे ग्रिड लाइंस को insert कर लिया, अब इन केस होता क्या है कि यदि हमें कभी-कभी क्या है कि शेप वगैरह कुछ राइट डायरेक्ट राइट फॉर्मेट में चाहिए होता है कि ये सिमिलर, जैसा ये दो डिफरेंट शेप है, जैसे कि ये एक ये शेप है जिसका कलर ब्लैक है और दूसरा लगभग ये शेप है जिसका कलर, जिसका कलर ट्रांसपेरेंट, ठीक, व्हाइट, ठीक। अब हम चाहते हैं कि इसके नीचे के हिसाब से इसका सिमिलर यहाँ पे रखा जाए, यहाँ। तो क्या होता है कि हम वैसे तो वैसे पता नहीं लगा पाएंगे कि कैसे करें, पर यदि रूलर्स होता है आपके साथ तो इसका जो ला, लास्ट जो लास्ट बॉर्डर होता है वो मैग्नेटिक टाइप का होता है। ये बड़ी आसानी से जैसे ही आप नीचे करते हैं तो एक फीलिंग सी आती है कि हाँ ये यही आपका सिमिलर सिमिलर लाइन है। तो सेफ है, इमेजेस को एडजस्ट करने के लिए आप ग्रिड लाइंस का यूज कर सकते हैं। जब आपका काम खत्म हो जाए तो आप जस्ट इसको डिसेबल करके और अपना अगेन टेक्स्ट टेक्सटिंग का काम आसानी से कर सकते हैं। तो ये था रूलर और ग्रिड लाइंस। नेविगेशन पेन, इसमें यदि क्लिक कर रहे हैं तो आपको सर्च बॉक्स मिलेगा और सर्च बॉक्स में वही है जो कंट्रोल एफ करके फाइंड करना होता है। नेविगेशन पेन से भी आप फाइंड कर सकते हैं। अब इसके डॉक्यूमेंट में जैसे वीडियो वर्ड को मैंने क्लिक किया और जस्ट इंटर कर दिया तो रिजल्ट वन ऑफ एट बता रहा है। देखिए इतनी जगह अपने डॉक्यूमेंट में वीडियो वर्ड आया है, आठ जगह ये बता के बता रहा है यहाँ पे।
तो ये है नेविगेशन पेन का, यानी आपके डॉक्यूमेंट में कोई चीज़ सर्च करनी है, कोई पर्टिकुलर वर्ड सर्च करना है तो आप नेविगेशन पेन का यूज करके और यहाँ से चीज़ों को अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। ये यहाँ पे पेन है, इसको जस्ट डिसेबल कर देंगे तो जो आपके लेफ्ट हैंड में वो सर्च सर्च का सर्च बार आया था वो हट जाएगा। आप इसको यहाँ से भी कैंसिल कर सकते हैं और यदि आप यहाँ से नहीं कैंसिल करना चाहते तो डायरेक्ट यहाँ से डिसेबल कर दे, चीज़ें क्या है कि हट जाएंगी। हम बात कर रहे थे नेविगेशन पेन को लाने और हटाने की, यहाँ से जस्ट डिसेबल कर दे, क्लिक करेंगे आ जाएगा, फिर क्लिक कर देंगे हट जाएगा। आफ्टर that zoom command है, जूम कमांड में यदि क्लिक करें तो देखें क्या है कि बाय जूम करेंगे तो इसमें कुछ ऑप्शन है, अभी 78 में है। पेज को जूम करने की बातें हो रही हैं यहाँ पे, जैसे हंड्रेड जनरली रहता है तो यहाँ से हम जूम को मैं मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे अभी हंड्रेड कर दिया, अब देखें जैसे इसमें हमने क्या है 114 कर दिया। अब देखें पेज क्या है अपने से बढ़ के आ रहा है। अगेन यदि जूम कमांड में बात करें तो जैसे 114 है, अब यहाँ पे जैसे 123 कर दे तो देखें पेज कुछ बढ़ के आ रहा है। तो ये है जूम कमांड, जहां से पेज को हम जूम इन जूम ऑफ कर सकते हैं। वैसे इसको कंट्रोल और स्क्रॉल प्लस माइनस करके भी आप बड़े आसानी स्क्रॉल व्हील को आगे की ओर आगे की ओर करेंगे तो जूम इन होगा और पीछे की ओर करेंगे तो जूम आउट होगा। ये स्क्रॉल बटन का यूज करके भी आप जूम इन जूम आउट को यूज कर सकते हैं। यदि आप मैनुअली एडजस्ट करना चाहें तो, तो जाए जूम सेक्शन में, तो यहाँ यहाँ पे जो प्री डिजाइंड है प्रीसेट है, जैसे टू टू हंड्रेड में कर दिया तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस बन के आएगा। तो ये चीज़ें आप मैनुअली सेलेक्ट कर सकते हैं या कि बाय डिफ़ॉल्ट हंड्रेड में रहने देते हैं। इट्स अप टू यू, जैसा आप चाहें वैसे चीज़ों को एडजस्ट कर सकते हैं। ये जूम सेक्शन में था। पेज वन जिसमें एक पेज आपको दिखाई देता। अब इसमें थोड़ी समय दो तीन पेज लेके आता हूँ। मल्टीपल पेज देखें, यदि हमारे पास मल्टीपल पेज है और हम चाहते हैं कि कई सारे पेज को एक साथ हम पढ़ें या कि देख सके, तो इसमें क्या होगा कि जूम को घटा देगा, तो जिससे ऑटोमेटिकली देखें यदि हम यहाँ से जूम को बढ़ाएं तो क्या है एक पेज दिखाएगा, यदि जूम को घटा दें तो मल्टीपल पेजेस हमें दिखाएगा, जो कि तीन तीन एक बारी में तीन पेज को हम आसानी से ऑब्जर्व कर सकते हैं। और यदि हमें इसमें कोई एडिटिंग करनी हो तो आसानी से एडिट भी कर सकते हैं। तो ये था मल्टीपल पेज प्ले पेज विड्थ। यदि आप इसको बिल्कुल चौड़ाई कम करके पढ़ना चाहते हैं कि देखना चाहते हैं तो ये पेज विड्थ कमांड का यूज करके आप ऐसा भी कर सकते हैं। तो ये था जूम सेक्शन में।
view tab में यहाँ पे है विंडोज़ ग्रुप ऑफ़ कमांड और विंडोज़ ग्रुप ऑफ़ कमांड में न्यू विंडो अरेंज स्प्लिट इसका वन बाय वन करके डिटेल समझ लेते हैं। तो देखें, जैसे ये एक डॉक्यूमेंट है ms word का, अब इसका सेम टाइप का डॉक्यूमेंट हम यदि चाहते हैं तो न्यू विंडो में क्लिक करेंगे। जैसे ही न्यू विंडो क्लिक करेंगे तो इस सेम सेम तरीके का दूसरा डॉक्यूमेंट आ जाएगा। और यदि हम फ़र्स्ट विंडो में जाएँ और अब पत, अब दो विंडो एक साथ किस काम के हैं या कि, का, के, किस काम आएगा इसके लिए एक बारी अरेंज आल में करते हैं। जैसे ही अरेंज आल में करेंगे तो क्या है कि हमें सेम डॉक्यूमेंट के दो अलग अलग विंडो में एक साथ काम हम कर सकते हैं। कुछ यहाँ पे भी चेंजेस करेंगे या कि यहाँ पे चेंजेस करेंगे तो आसानी से हम कर पाएँगे। जैसे हम इसको एक बारी प्रैक्टिकली करके देखते हैं। पैराग्राफ के इतने हिस्से को मैंने सेलेक्ट किया और होम में जाके रेड कलर कर दिया। रेड कलर करने के बाद थोड़ी सी इसका साइज़ चेंज किया। अब देखेंगे कि प्रैक्टिकली तौर पे दोनों डॉक्यूमेंट में आसानी से आपको चीज़ें दिख, देख पा रहे होंगे कि जो भी हम एडिटिंग फॉर्मेटिंग करते हैं, ये सब चीज़ें ए, दो, सेम टाइम एक ही बारी में हो जाती हैं। ये कैसे होता है और क्यों होता है, आप देख पाएँगे कि हमें एक डॉक्यूमेंट को दो मल्टीपल विंडोज़ में मल्टीपल विंडोज़ में insert करने का ऑप्शन ms word देता है। यहाँ पे देखेंगे कि जैसे ही हम यहाँ पे फ़र्स्ट लाइन के कुछ हिस्से को बोल्ट किया तो दो, दोनों डॉक्यूमेंट में बोल्ट हो गया। यदि view tab में जाए तो यहाँ पे आपको स्विच विंडोज़ में क्लिक करने के दी ए, करने का ऑप्शन देता है। आप किस विंडो में स्विच करना चाहते हैं, आप दो में करना चाहते हैं तो आप दो में जा सकते हैं। अभी दूसरी विंडो में है और यहाँ पे भी हम <clears throat> जो भी चेंजेस करना चाहे हम बिल्कुल फ्री है करने के लिए। तो ये मल्टीपल विंडो का ऑप्शन देता है, यदि आपको ज़रूरत पड़े तो इस कमांड का ज़रूर यूज़ करें। और इसमें अरेंज ऑल के बाद स्प्लिट आता है, एक स्प्लिट का सेक्शन होता है। स्प्लिट का मतलब होता है डिवाइड करना, और इसका क्या बेसिकली मतलब क्या होता है, देखिए जैसे ये अपना डॉक्यूमेंट है, यहाँ पे हम कर्सर रख के स्प्लिट कर देते हैं तो डॉक्यूमेंट को, एक डॉक्यूमेंट को दो हिस्सों में डिवाइड कर देता है। यदि व्यू साइड बाय साइड करें तो देखें, आप देखेंगे कि दो, दोनों डॉक्यूमेंट आसानी से देखें एक साथ भी स्क्रॉल हो रहे हैं, तो दो दो डॉक्यूमेंट लेफ़्ट और राइट में आ जाएँगे तो आप आसानी से देख पाएँगे और कोई भी चेंजेस आप बेहतरीन तरीके से करेंगे, ये दोनों जगह एक साथ ही अप्लाई होने वाले हैं। तो ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का एक व्यू सेक्शन में एक बेहतरीन ऑप्शन था जिसके जिसके बारे में हम जान जान सकते थे, या कि बिल्कुल जान ही चुके हैं। तो ये मल्टीपल विंडो में काम करने का एक बेहतरीन ऑप्शन था, इसको यहाँ से क्लिक करके और ये फुल पेज में कर लेते हैं। तो देखें जी, ये था माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में न्यू न्यू विंडो यानी सेम डॉक्यूमेंट का दूसरा विंडो बनाना, अरेंज उनको एक साथ लेके आना और स्प्लिट का स्प्लिट का बेसिकली मतलब क्या होता है, एक ही पेज को दो भागों में डिवाइड करके आसानी से दो टुकड़ों में डिवाइड करके और छोटा छोटे हिस्से में एडिटिंग करना यदि आप चाहते हैं तो स्प्लिट सेक्शन में एक पेज को दो पार्ट में डिवाइड कर दो, जैसे एक ही पेज को दो विंडो में डिवाइड करना और एक पेज को दो पार्ट में डिवाइड करना इज़ ए डिफरेंट थिंग. देखिए यहाँ पे दो दो स्क्रॉल बने हैं, यहाँ पे आप आसानी से आधे आधे हिस्से में काम कर सकते हैं। ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड आपको फैसिलिटी देता है। यदि आपको ऐसा कुछ करने की जरूरत पड़ती है तो definitely you can do this. Remove split करेंगे तो आपका जो पेज दो भागों में डिवाइड हो गया था वो कंबाइन होके एक पेज में आ जाएगा। तो ये चीज़ें यहाँ थी। स्विच विंडोज इन केस आपके पास जैसे कि पहले अर्लियर we are we discussed कि यदि आपके पास मल्टीपल विंडोज हैं, जैसे कि आप न्यू विंडो करके और न्यू विंडो करते हैं और अरेंज करते हैं तो आपको switch window में और switch window की ऑप्शन देता है कि आप फर्स्ट में स्विच करना चाहते हैं, फर्स्ट विंडो में बात वर्क करना चाहते हैं, सेकंड विंडो में बात वर्क करना चाहते हैं। ये चीज़ें स्विच विंडोज से थी। अब एक विंडो को मैं क्लोज कर देता हूँ ताकि काम करने में आसानी हो और नेक्स्ट नेक्स्ट कमांड को हम डिस्कस कर कर सकें। तो विंडोज़ के बाद macros आता है। Macros in macros is very very interesting thing. अब इसको यदि हम बात करें सो नेक्स्ट ऑप्शन है मैक्रो। मैक्रो में दो ऑप्शन है, व्यू मैक्रो और record macro. Record view macro करने में हमें कुछ भी मैक्रो नहीं आएंगे क्योंकि हमने इसको इसके लिए क्या होता है कि हमें मैक्रो जनरेट करने होते हैं। अब वो होते क्या है रिकॉर्ड मैक्रो मैक्रो से। अब इसका यूज क्या है इस कमांड का, ये क्यों दिया गया है, इसको इंस्टेंट जान लेते हैं। तो जस्ट रिकॉर्ड मैक्रो में क्लिक करते हैं और मैक्रो फर्स्ट, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं करना, जस्ट आपको ओके कर देना है। अब ये क्या है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के डॉक्यूमेंट में जो भी फॉर्मेटिंग हो रही है, जो भी चीज़ें की जा रही हैं, उसका एक बेसिक रिकॉर्डिंग बना के रखता है, यानी चीज़ों को रिमेंबर करके रखता है। रिकॉर्डिंग that not mean कि वीडियो रिकॉर्डिंग या ऑडियो रिकॉर्डिंग, जो फॉर्मेटिंग है उसकी एक हिस्ट्री को रिकॉर्ड करता है, जो भी आप चीज़ें करेंगे। जैसे अब इसको प्रैक्टिकली समझते हैं। अब यहाँ पे आप कुछ भी लिखते जाएं, कुछ भी कंटेंट आपको लिख, लिखना है तो आप इसको ये कंटेंट लिख दिया। अब आप इन केस आप कुछ भी सोच के आप चाहते हैं कि इसको आप हटा देते हैं, delete कर देते हैं, delete कर दिया। अब यहाँ से एक बार स्टॉप स्टॉप रिकॉर्डिंग करते हैं। अब आप बैठ के ये सोचते हैं कि जो मैंने कंटेंट अभी delete किया, अभी ये मुझे चाहिए था, ये मेरे लिए ज़रूरी था, मैंने गलती से इसको delete कर दिया। तो वैसे यदि मैक्रो ऑप्शन नहीं होता तो आप ये सब तो कुछ कर नहीं पाते थे। यदि आपने मैक्रो को ऑन करके रखा तो आप अगेन जाएंगे मैक्रो में और व्यू में जाएंगे। मैक्रो फर्स्ट ऑलरेडी रिकॉर्डेड है, जस्ट आपको रन करना है। जैसे ही ये चीज़ें रन है, आप भले ही delete करके रखे हैं, आपको ओवरऑल कंटेंट मिलने वाला है। तो ये चीज़ें थी मैक्रो का good use. Micro का और भी बेहतरीन यूज़ है। अब माइक्रोज का दूसरा सेकंड इंटरेस्टिंग यूज़ है कि रिकॉर्ड माइक्रो में करें और आप कीबोर्ड, अब कीबोर्ड का कोई भी आपको यदि shortcut key जनरेट करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्या है, press any new new shortcut key, ये आपको shortcut key बनाने का ऑप्शन देता है। जैसे हम कंट्रोल कंट्रोल फोर कर दें, एक सेकंड, जैसे हम कंट्रोल फोर कर दें और इसको जस्ट असाइन कर दें और यहाँ से क्लोज कर दें। अब कोई भी हम चेंजेस करेंगे वो चीज़ें यहाँ पे यूज होंगी। जैसे home tab में हम जाके, और ये नॉर्मली कर्सर है, अब कैलिब्री बॉडी की जगह मैं ये फॉन्ट यूज सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद इसका फॉन्ट साइज 28, ये एक समझने के लिए है। प्रोफेशनल वे में आप अपने अकॉर्डिंग चीज़ों को एडजस्ट करें, कमांड को यूज करें। तो आप ये कर दिया, फिर अगेन आप जाएँगे view tab में और view tab में जाएँगे स्टॉप रिकॉर्डिंग में। ठीक, एक चीज आपने कर लिया, कंट्रोल फोर। आफ्टर दैट फिर आप माइक्रो में जाएँ और माइक्रो में जाके रिकॉर्ड माइक्रो और अगेन आप कीबोर्ड में जाएँ और अभी कंट्रोल फोर की जगह आप कंट्रोल फाइव दबाएँ और फिर असाइन कर दें और यहाँ से यहाँ से क्लोज करें और क्लोज करके होम बटन में जाएँ और एक कोई दूसरा सा फॉन्ट ले लें और इसकी साइज को आप इंक्रीज कर दें। फिर आपको जाना है कहाँ, view tab में, और view tab में जाके माइक्रो में जाना है और स्टॉप रिकॉर्डिंग करना है। अब आप देखें, आप कुछ भी लिख रहे हैं, आप ये नॉर्मली लिखते जा रहे हैं। अब अचानक आप करते हैं कंट्रोल फाइव, जैसे आप कंट्रोल फोर फोर करेंगे तो देखिए आपको इतना बड़ा बड़ा लिख के आ गया, क्योंकि आपने इसके लिए ये वाला फॉन्ट shortcut key के रूप में यूज किया गया। अब इसी में यदि हम कंट्रोल फोर फाइव कर दें तो अगेन हम इतना छोटा छोटा डिफरेंट फॉन्ट और डिफरेंट फॉन्ट साइज जो हम shortcut key जनरेट करके रखे थे वो सब चीजें हैं। तो ऐसी कुछ group of group of command को यूज करके आप uh, कुछ चेंजेस या कुछ बेहतरीन shortcut key view tab में जाके माइक्रो को रिकॉर्ड करके बना सकते हैं। यहाँ से प्रॉपर्टीज है, डॉक्यूमेंट की इन डिटेल जानकारी आपको देगा, आपने कितना काम किया, कितने घंटे काम किए, ये सब चीजें प्रॉपर्टी का हिस्सा है जो view tab में दिखाया गया। view tab में इतनी ही इंपॉर्टेंट बातें थी जो हमें समझना जरूरी था। हम इस Anupam ji technical YouTube channel में शायद ये Ms word का Ms word का ये लास्ट वीडियो होगा। इसके बाद हम जो भी आप कमेंट करोगे, आप कमेंट जो भी इशू समझ में नहीं आए होंगे, जो भी छोटे छोटे से कमांड रह गए होंगे या कि मैंने बेहतर ढंग से explain नहीं किया, आप उनको अगेन हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। हम डेफिनेटली उस पर वीडियो जरूर बनाएँगे। ये था माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का एडवांस एडवांस लेवल का एडवांस क्लासेस, जहाँ पे हमने हर एक ग्रुप ऑफ कमांड के एक छोटे-छोटे कमांड्स को इन डिटेल डिस्कस किया है। जो चीज़ें आपने समय, आपकी समझ में नहीं आई, आप कमेंट के माध्यम से बताएं हमें, हम उसमें डेफिनेटली दोबारा एक बेहतरीन वीडियो लाने का प्रयास जरूर करेंगे। Thank you so much for watching this video. Please subscribe to Anupamji technical.